कहते हैं भारत के कण कण में बसे है राम, हमारे देश के हर प्रांथ हर प्रदेश में रामायन सिर्फ एक कथा नहीं बलकि एक परंपरा है, इस परंपरा में मंदिर है, संगीत है, नाटक है, कला है और भक्तों के संप्रदाय भी हैं, आईए आज देश की यात्रा करके रामाय और मेरे साथ है वेद, पुरान, और अख्यान के विशेश अग्या, देवतत पतनायक. देवतत, आज हम रामायन परंपरा का अनुभाव करने के लिए निकले हैं. तो कहां से शुरू करें? बंबई से. तो बंबई में रामायन की परंपरा है? हाँ, देखे, हम तो भी बंबे में हैं, शुरूटिं यहां पर हो रहा है, लेकिन अगर आप साथ बंबे के तरफ जाएं, वहां पर एक कुंड है, जिसको कहते है, बान गंगा, यह जो बान है, जो राम ने अर्थ में लगाया था, ताकि पानी आजाया उनको पानी मिले पीने के लिए, तो रामायन की परंपरा बंबे के साथ भी जुड़ी हूई है, और ऐसी कुंड पूरे भारत में मिलते हैं, ऐसी कुंड, धरने, गुफाएं, जो राम, सीता और लक्ष्मन के साथ जुड़े हूए है, और महराष्ट्रा में? जनरली महराष्ट्रा में नाशिक इस पर राम ने अपने पिता के लिए शराद किया था, रामायन का नासिक में यहां जगा है जहां पर सीता का हरन हुआ था तो नाशिक शब्द भी आता है, सुरुपना के नासिका कैसे, जिसको काटा हो था लक्ष्मन ने, ने महराष्ट्रा में भावारत रामायन लिखी गई माराथी में एकनाथ जी लिखा थहा थाृ फिस सामे रफली वो ही ताइम जब तूल्सी दास्त जी नशा जिखा था और आढ़ बाहावारत राम gesो आवारत रामायन में भक्ती Πावना के और रहा प्रस्तत किया tadi नयक के हसाब से नहीं जो वाल्मी की यए रंचान में हम देखते है एक वी रस होता है, यहां पर भक्ती रस जादा है, तो फिर करनाट चलते हैं, करनाट का मैं क्या परंपरा है? करनाटक में कई रामायन लिखे गए, सबसे पुराना तुरवे रामायन है और इन फैट करनाटका में जो फर्स्ट करनाटक मुवी बनी थी, बनी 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 थी, वो थी सथी सुलोचना, जो मेगनाद की पतनी की कहानी है तो ये करनाटक से मिलता है, लेकिन और लोग परंपरा में एक इंट्रिस्टिंग स्टोरी है, जैसे शिव जी ने रावन को एक फल दिया कि ये पल अपनी पतनी को देना इससे तुम्हें एक बहुत अच्छा बच्चा पैदा होगा, बिकुस रावन का बच्चा नहीं था, ल जैसे वह चींकता है, जैसे लिए लड़की निकलती है, और रिशी कहते हैं कि ये तुम्हें एक मार डालेगी, और इस बच्चे को वह पानी में डाल देते हैं और कहते हैं यही बच्ची सीता बनके वापस आती है, तो यसको राम कथा कहते हैं, तो राम आयन तो संस्कृत क लेकिन राम कथा लोक परंपरा को कहते हैं, जहां पे लोकल स्टोरी बनते हैं, तो राम आयन परंपरा को राम कथा होंगी, राम मंदिर होंगे, राम लीला होंगी, नातक होंगे, पेंटिंग्स होंगे, मूर्ती होंगे, यह सब राम परंपरा को बनाती है, और सबकी अपन जिससे एक रस निकलता है, वो लोकल फ्लेवर आ जाता है, जैसे करनाटक की जो कहानिया भी बताई मैंने, जो लोक परमपरा से आती है, औरल ट्रेडिशन से, मौकिक ट्रेडिशन से आती है, यहां पर एक सिंप्लिसिटी दिखाए देता है, जो ग्रामीन सिंप्लिसिटी है, वो नागरिक सोफिस्टिकेशन नहीं होता है, फिर लक्षवदीप एरिया जो है, लक्षवदीप में बहुत मापले नामक मुसल्मान हैं, जो के हैं, और उन्होंने इसलाम धर्म को पालन किया, तो उनकी जो काव्य है, वहां पर रामायन भी उस काव्य का एक हिस्सा है, और यहां पर राम को सुल्तान कहेंगे, राजा नहीं राजा नहीं राम को कभी कभी लामन लव ओला जाएगा, पर वो साओटीस्टेशिया के साथ इनका बहुत रेलेशनशिप है, तो यहां पर इसको अमापला पत्टू बोलते हैं, इसमें रामायन भी है, तो अब श्री लंक अब श्री लंका जल पह, वहां पर क्या कहानी है? तो स्री लंका में अगर आप टूरिस्ट जाएंगे तो कहेंगे कि यहां पर अशोक वातिका था, यहां पर रावन का महल था, अभी वह कितना सच है, कितना तूरिस्ट लोगों को रिजानी के लिए नहीं बातें वह कि नादन स्री लंका में तमिल परंपरा बहुत स्ट्रॉंग है. अभी साउथ इस्टेशिया के दूसरे कंट्री में रामायन की क्या परंपरा है? थाइलेंड में रामायन की बहुत बड़ी परंपरा, इंडोनेशिया, बाली, सुमत्रा, जावा जो आइलिंस है, बर्मा, कं बोडिया, लाओ, सब जगा में रामायन पहली थी, हजार साल पहले, सी मर्चंट्स के थूसे, तो थाइलेंड में अभी जो राजा है, वो राम से उनका इडेंटिटी जोडते हैं, जो पहले राजा था ये अठावी शताबदी में वो अपने आपको राम बुलाते थे, रा लेकिन यहां पे रामायन और बुद्धिस परंपरा मिक्स हो जाती है, क्योंकि जो रामा राजा है, उन्होंने अमराल्ड बुद्ध को अपने इश्ट देवता मानते हैं, लेकिन वहां पे चारत और काव्य है, रामकीयन, जो राजा ने खुद लिखी थी रामायन की कहानी और यह जो साउती इस्टेश्या की स्टोरीज है, यहां पे रामायन बहुत दिखाए देता है, यहां लेकिन भक्ति रस नहीं दिखाए देगा, वीर रस दिखाए देगा, तो तो तामिलनाडू में क्या परंपरा है? तो तो तामिलनाडू का इंपॉर्टन्स आता है, और भक्ति परंपरा साउत से नौर्थ गई है, भक्ति परंपरा हजार साल पुरानी है, और यह रामयन के साथ बहुत जुड़ी है, क्या कि लोक भाषा में रामयन इस समय लिखी गई, और पहली वाली है, वो है तमिल की राम अवतारम, यहां पे राम को विश्नु का अवत जब तक वो धनुष नहीं छोड़ता है, तब तक वो पीछे नहीं जा सकता है, मतलब भगवान के सामने शरणागिती नहीं करता है, ऐसी कहानिया लिखेगी, इन कहानियों में भगवान के इच्छ से ही सब कुछ हो सकता है, आपके इच्छ से कुछ नहीं होता है, भगवान उसका इतना अच्छा है, तो भगवान उसको छू के उसको धार करते हूं, उन्हें मुक्ष प्राप्ति मिलती है. Even if he doesn't want it, he will get it because भगवान की ये अच्छा है. ये जो श्री वैशन वे निकलता है ये सब, तो ये तमिलनाड की परंपरा है. झाल की बाल की अच्छा है.